इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, comment करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
अमेज़ॉन प्राइम की वेब सीरीज tandav ने भारत में तनाज़ा खड़ा कर दिया है। इसके अदाकारों, डायरेक्टर्स के खिलाफ मुकदमात दर्ज कर दिए गए हैं थानों में और कहा यह जा रहा है कि अब इस सीरीज़ को तब्दील किया जाएगा और जो एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स हैं उनकी बात को मान लिया जाएगा। इंडिया में ये हो क्या रहा है, इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं उस्मान पीरजादा साहब, पाकिस्तान के बड़े मशहूर एक्टर और डायरेक्टर हैं, उनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम उस्मान साहब।
जी वालेकुम अस्सलाम।
उस्मान साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। बात हो रही है कि एक सीरीज जो है वो किस तरीके से लोगों के जज्बात को ठेस पहुंचा सकती है। इंडिया में पाबंदियां लगने की बात हो रही है उस सीरीज के ऊपर, पहले भी ऐसा होता रहा है। अच्छा, हमारे यहाँ बात होती थी कि हमारे यहाँ बड़ी पाबंदियां हैं वगैरह वगैरह।
आज़ादी कोई नहीं है।
ये इंडिया को क्या हो गया है जिसके बारे में हम लोग समझते थे कि वो तो बड़ा ही डेमोक्रेटिक और फ्रीडम का चैंपियन है?
जी जी, हमारे बहुत सारे दोस्त हिंदुस्तान में बहुत परेशान हैं इस, इस, इस अमल की वजह से। अ, हिंदुस्तान जब से ये जो, अ, मोदी सरकार आई है उस, उससे ऑनवर्ड आप देखते चले आइए कि इंडियन मीडिया में किस तरह उन्होंने प्रमोट करना शुरू किया एक्सट्रीमिज्म को, और, अ, उनकी जो आरएसएस हैं और जो विश्व हिंदू परिषद, इस तरह की ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं किस तरीके से वो अपने आप को प्रमोट कर रही हैं। अ, जहां तक के सियासत का खेल खेलना है वो तो एक तरफ, अब उनका हमला जो है वो हुआ है उनकी क्रिएटिव एरिया में, क्रिएटिव फील्ड पे आए हैं, जो कि बहुत ही जिसके दूरस्थ नताइज निकलेंगे।
हम्म।
अ, मैंने खुद भी देखी है tandav, इसी की वजह से कि जब इतना शोर गुल हुआ तो हमने कहा कि देखते हैं कि भाई क्या है इसमें।
हम्म।
हम्म। जी, उसमें किसानों का एहतजाज है, वो कह रहे हैं कि शायद
जी। हाँ।
अ, तो कोई माइल्ड सी एक चीज है, कोई ऐसा इतना बड़ा फसाद
अभी की जो रिसेंट
जी।
खड़ा कर दिया।
हाँ, फसाद
बिल्कुल, बिल्कुल।
जी।
खड़ा कर दिया उसमें।
जी, बिल्कुल।
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, आवाज कट गई थी थोड़ा सा, फरमाइए।
जी। So I think over a period of time, I, I think India के लिए अच्छा नहीं है। और ये जो उनकी सारी अपनी इन्होंने सेक्युलर इमेज को पहले टार्निश किया है, उसके बाद अपनी वो जो उनकी पॉलिसी जो रही है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की, अब उस फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पे हमला हो गया है। तो मुझे नहीं समझ में आती कि ये कहाँ तक जाएगी, क्योंकि ये तो फिर हिंदुस्तान के
लेकिन आपको क्या लगता है, क्योंकि उस्मान साहब अभी उनका जो एक मेंबर है लोकसभा का, यानी कि जो इंडियन पार्लियामेंट का, उसने भी एक लेटर लिखा है इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री को और वो ये कह रहा है कि बैन करें जी इसको, तांडव को तो बैन करें, और बाकी भी जो ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स है जिस तरह नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम वगैरह, उन पर भी पाबंदियां लगाएं क्योंकि उसमें बड़ी वल्गैरिटी, अब्यूज, हेट और इस किस्म की चीजें दिखा रहे हैं, तो फ्री फ्रीडम नहीं होना चाहिए वहां पर।
जी देखिए, अब तो दुनिया सुकड़, मतलब अब दुनिया को आप कंट्रोल नहीं कर सकते, चीजें जो हैं वो ओपन हो चुकी हैं। आप सिर्फ ये कर सकते हो कि अपनी सोसाइटी को इतना ट्रेन करो कि वो खुद
बिल्कुल ट्रेनिंग पर अब बात आ गई है कि आप सोसाइटी को ट्रेन करें।
बिल्कुल, और आपको खुद
बिल्कुल
अपने बेहतर नहीं है उनके लिए वो खुद उसका वो डिसीजन ले सकें। आप किसी पे मुसल्लत नहीं कर सकते अब चीजें।
बिल्कुल।
तो हिंदुस्तान अब ये मुसल्लत करने की कोशिश कर रहा है और अपना जो एक्सट्रीमिज्म है ये उनको बहुत भारी पड़ेगा, क्योंकि एक्सट्रीमिज्म की वजह से बहुत।
तो उस्मान साहब फिर
तो गाइज़ ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। आप यहाँ से ये वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। अब करते हैं इस वीडियो के बारे में बात। तो Pakistan media ने रिएक्शन दिया है tandav movie पर जो इंडिया में एक्शन हो रहा है उसके सीन काटे जा रहे हैं, उसको लेकर Pakistan media काफ़ी नाराज़ है। Pakistan media चाहता है इस तरीके की मूवी बने और हिंदुओं की ऐसी तैसी हो, हिंदुओं की मूवी, हिंदुओं को ऐसे ही सेंटीमेंट हर्ट होते रहें। आप समझ सकते हैं कि ये वही बात हो गई कि तालिबानी ज्ञान दे रहे हैं गौतम बुद्धा की मूर्ति तोड़ने के बाद की मौत, मतलब बुद्धा ने जो हमें सिखाया है उस रास्ते पर चले, अहिंसा के रास्ते पर चलें। तो आप समझ सकते हो दोस्तों, ये पाकिस्तानी वही तालिबानी लोग हैं। ये वही पाकिस्तानी हैं जो भारत में अगर कोई फिल्म बनती है उसमें अगर ऐसा कोई सीन होता है जिसमें मुस्लिम लड़का हो लड़की हिंदू हो तो वहाँ पर वो सीन कट जाता है पाकिस्तान में, या तो वो मूवी बैन हो जाती है। Like example for a Raanjhanaa, Dhanush की मूवी थी, आपने देखा था। दोस्तों ये वही पाकिस्तानी है जहाँ पर अगर, अगर भारतीय मूवी में कोई सीन आता है जिसमें आप समझ सकते हो हिंदू देवी देवता का अगर पूजा का सीन है तो उसे या तो ब्लर कर दिया जाता है या उस सीन को कट जाता है। इसका आप एग्जांपल देख सकते हैं, वीडियो पड़े हुए हैं। और ऐसा ही कुछ ये टर्की से इंस्पायर हुए थे। टर्की ने भी अभी कुछ दिनों पहले ऐसा ही कुछ किया था। भारतीय कोई सीरियल था जो टर्किश जबान में डब हुआ था, उसमें स्टार प्लस का सीरियल था आई थिंक, उसमें कुछ जब कृष्ण जी का कुछ पूजन हो रहा था तो वहाँ पर उस सीन को ही ब्लर कर दिया गया था। मतलब जो कृष्ण जी की मूर्ति है उसे ब्लर कर दिया था। तो मतलब इनका इंटॉलरेंस लेवल देख लो आप। खैर टर्की को तो ये अपना रूहानी बाप मानते हैं, तो डेफिनेटली इस बात को बोलना बहुत ज़रूरी है। हालांकि इस समय इनके देश में टर्की का एक एर्दोगन सीरियल बहुत पॉपुलर है। मतलब ये आजकल ये सारे पाकिस्तानी टर्किश बने फिरते हैं। आपको पता है टर्की इनका रूहानी बाप है, हर पाकिस्तानी के अंदर एक टर्की बसता है। मतलब मैं बता रहा हूँ टर्की रूहानी बाप है, ये डेफिनेटली ये है और ये सब कॉन्टिनेंट में है। ये इनका तैयब एर्दोगान, इनके जो लोकल लीडर्स हैं उनसे, उनसे बड़ा है इनके लिए, ये है, ये इसमें कोई दो राय नहीं है। तो।
अभी ये टर्की टर्की बोल रहे हैं, हालांकि ये वही पाकिस्तानी हैं जिनके यूट्यूब सेक्शन में आप देखेंगे तो इनका गूगल अगर सर्च रेट चेक करेंगे तो सबसे ज़्यादा how to download South Indian movie, latest South Indian movie, latest Hindi dub South Indian movie, यही सर्च पे टॉप पे आता है। ये फैक्ट है, आप जाके चेक कर सकते हैं, मतलब आप समझ सकते हो ये वही पाकिस्तानी। देखना भी इंडियन है, इंडियन गाने भी सुनना है, इंडियन मूवी भी देखना है, इंडियन सीरियल्स भी देखना है, और उसके बाद बोलना है, अ, क्या बोलना है, मतलब इनका डायलॉग है toiletless country, cow urine drinker, ये वो, ये वही लोग हैं, ये ज्ञान दे रहे हैं हमें। तो दोस्तों अब क्या बोल सकते हैं, मतलब अब सीधी सी बात है, कुछ बोल ही नहीं सकते, इतने ज्ञानी लोग हैं ये लोग, इनका इंटॉलरेंस लेवल, इनसे दुआ करते हैं कि भाई आप भी कोई मूवी बनाओ, प्रॉफिट मोहम्मद साहब पर बनाओ या फिर किसी और कैरेक्टर पर बनाओ, मजाक उड़ाओ, फिर बताओ। मतलब इंडिया में तो चलो ठीक है, इंडिया में तो खुलेआम किया जा रहा है, सॉफ्ट टारगेट को और टारगेट बनाया जाता है। अगर आप मुस्लिम होकर ऐसे हिंदू देवी देवताओं पर खुश हैं तो फिर आप हिंदू होकर से हिंदुओं से भी यही उम्मीद रखें कि वो मुस्लिमों पर जो कुछ होगा तो उस पर खुश होंगे। तो दोस्तों इस तरीके की चीज़ें पर दोनों साइडों को कुछ सोचना चाहिए और बातें करना चाहिए कि इस तरीके का नहीं होना चाहिए, किसी भी धर्म का सेंटिमेंट को हर्ट नहीं होना, नहीं करना चाहिए। इस तरीके की चीज़ों पर पूरी तरह से बैन लगना चाहिए। अब एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट के लिए बहुत सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं, तो फिर इसी एक ही चीज़ को क्यों टारगेट किया जाता है, आप समझ सकते हो दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, comment बॉक्स में अपने सुझाव दें। इस तरीके की मूवी किसी भी धर्म को लेकर बननी चाहिए या नहीं बननी चाहिए। धन्यवाद दोस्तों।